आप अप अप तो एक नए दिन और एक नई वीडियो के साथ आप सब का वैल्गिम करता हूं मैं अपने यूट्यूब चैनल पर और आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट तो जी आज जुम्मा है और अभी जो है वह बड़ सब लेगर आए हैं नाश्ता तो भी चलते हैं बड़ सब के पास औ और फिर उसके बड़ तयार होते हैं जुम्मा के लिए और फिर मिलते हैं आपकूं जुम्मा के बाद चले हानी चले ऐस्सालम अलैकों बटसाहें क्या हाल चाल है नाश्ता नाश्ते में हमारे पास हैं अंडे और के बटसाअफच चने खल्वा नान और ये फ्रेश क्रियंग और पूरी अलवा और अभी हम लोग करने लगे हैं सब मिलके नाश्ता तो नाश्ते के बाद मिलते हैं आपको इंतजार नहीं करवाना चाहिए जुम्हा पड़के घर आचुकी है अभी मैं घर के बाहर बैठा हूँ और अभी जाएंगे उपर और देखेंगे फैमिली रेडी हो गई है अगर हो गी है फैमिली रेडी तो उनको लेकर जाएंगे चाचु की दरफ इंशाला फिर वहां जाकर जो भी अपडेट्स होंगी जो आँ पर और फिर देखते हैं कि सब क्या का रहा है अब ही जो है हम लोग आचुके जाख बेहर को कर रखा लियर और सब सोरे है अपनों कर दो यह देखें कि जुम्हें के बाद खाना खाते हैं और खाने के वह फोल और सब सो जाते हैं थोड़ी द्रेर के लिए रहेस्त करना बीजरूरी है तो मेरे साथ है हमारी ये प्यारी सी आपी और ये विद्वारा नहीं इसलाम बड्स है इंशाला हमारी वीडियो दिन आप दे गा तो अभी इन लोग तो अब जानते हैं ये नया है वाज वीडियो में तो यह भी जाचु का तीसरा बेटा है सबसे छोटा इसका नाम है वरकार तो अभी इनका सीन ऐसे है के जी आज यहां पर हो रहा है बोटल फिलिप चैलेंज इन तीनों बच्चों में दर्मिया उसकी बारी होएगी और यह अपी जो एना मारीश का नाम है इनाया तो जी अभी इन तीनों के दरम्यान बॉटलफीप चैलेलेंज अने लगान है जहिए ने लागा है यह की अभी हम स्टार्ट करते है अपना टूनामेटर लेकर चलते हैं हमारे प्लीएर्स कीज अरू चैलेवोगा ऐं सबसे पहले जो दो टीमेन». स्बसे पहलान है भार लियान ह?, और शलो जिसके पॉइंट्स होंगे वो अगली टीम के सथ खेलेगा जिसके काम होंगे वो बाहिर हो जाएगा टूलोमेंट टीक है और फॉर एक्जेम्पल अगर बराबर हो जाते हैं एक जैसे पॉइंट्स होते हैं तो फिर फिर उनको 66 टरंस मिलेंगी दुबारा से तो अभी स्टार करते हैं अपना यह चेलिश कर दो है कि या झाल जी जिन जी जो जीड़ी दो कि अज़िए चलो है यह कि स्कोर हुआ है यान सापने अपनी 15 बारियां लिया और इन की पंधना बारियों में सिर्फ दो बार इनकी जो बोडल है ना उसे वह स्टेंड जिए तो अभी वकार की पारी है अब देखते हैं कि वकार 15 बारियों में तीन पॉइंट्स ले सकता है यह नहीं तो स्टार्ट करो जी यह वकार साथ स्कोर लेवल और इस इस मैच काविनर है वकार जीत गया तो जी अब नेक्स मैच है बिलाल का और वकार का तो देखते हैं दोनों के दर्म्यान जो मुकाबला वो कौन जीता है अब ने हम द्रण साथ सबस्क्रास के बिलाल के वकार जीता है यह तो यह टूरेंल बिलाल जी देगा है तो वीबारी कों ले रहे पर जो यार जीता था उसकी बाद माननी चाहिए तो जी बिलाल पहले बारी लेगा तो स्टार्ट करते हैं जी फाइनल ग्राउं 14-4 15-5 तो जी बिलाल साब ने स्कोर किया 5 वकार ने अगर यह टूनामेंट जीतना है तो को सीक्स पॉइंट इनको करने पड़ेंगे तो यह टूनामेंट जीतेंगे तो स्टार्ट गरो जीवकार वान जीरो पाइब फोर नाइन नाइन फाइव स्कोर लेवल हो गया जी नाइन हो गया टैन एलेवन अरीव जी एक शणनवी बजह ट्श विया टूनामेंट ऑगी रेटिस यह ट्वारीणार टैनलेजीए एव टिसाट बच्चा था इसलिए मैं जीता गया जैए passage कि हम लोग इस वक्त हैं अलहमरा पार्क जद्दा में बेसिकली आप देख रहे हैं कि हर तरफ अंदेर हैं क्योंकि यहां पर लाइटिंग का थोड़ा सा इशू है तो क्योंकि यह जगां जो है बेसिकली काफी टाइम से बन थी और इसको भी थोड़ी देर पहले ही खोला गया है गोर्मिंट की तरफ से तो में भी हो सकता है कि थोड़ी देर तक गोर्मिंट की तरफ से कुछ इसका अरेंजमेंट किया जाए यह भी जो मैं वीडियो बना अगर यह ना होती जिए अपी अच्छा इदर आओना तो अगर यह गाड़ी ना होती तो शायद अभी वीडियो जो है वो मैं ना बना पाता तो देखते हैं अभी सब लोग पीछे बैठ गें वह देखें अंदेरी को इसे नजर नहीं आ रही है कि यह आरे हो वीडियो में और यह है मारी आपी जो है नहीं इसके यह मेरी वीडियो बनाओ बार बार उधर है उजग देह रहा था मैं तो जी देखते हैंभी यहां कितनी देर तक बैठते हैं यहां पर जादर बैठेंगे गप्शाब लगाएंगे यहां पर हम लोग आगर बैठते हैं कप्शाब में जाते हैं है जी जनाब तो अलहमदुलिल्ला से हम लोग घर वापिस आ चुकी है अबी रात के तकरीबां सवादास हो चुकी एंवर मैं जा रहा हूँ बाहिर और अभी सीन कुछ इस तरह का है कि हम लोग आपके सामने जिस कॉर्णिश पर गे वेने वहाँ लाइटिंग की वज़ा से ज्यादा वीडियो मैंने नहीं बनाई तो मैं इंशाला पिर किसी दिन किसी नहीं वीडियो में आप सब को उसी कॉर्णिश पर उसी प्लेस पर दुबारा विज़िट करवाऊंगा क्योंकि वह जो प्लेस है ना वहाँ पर मैंने वीडियो में भी बिताया कि लाइटिंग का कुछ इशू है इसकी वज़ा से वहाँ पर वीडियो ज्यादा नहीं बन सकी तो इन्शाला मैं दुबारा विज़िट करू और आप सब को भी उस जगह का विज़िट करवाऊंगा शायद आप लोगों में से कुछ लोग ये सोच रहे हो कि मैं ज्यादा तर वीडियो जो है वो गारी में क्यों बनाता हूं तो उसकी एक वज़ा है उसकी वज़ा है कि साओधिया रेबिया में ज्यादा तर गारी का जाता है पैदल हाँ घर के करीब करीब वाले काम तो पैदल किये जाते हैं लेकिन जो थोड़ा सा दूर जाना हो उसको उसके लिए हम गारी यूज करते हैं तो बेसिक लिए यहां पर गारी जो है ना वो बाइक की तरह यूज की जाती है जैसे पाकिस्तान में हम हर काम ज्य ये एक थोड़ा सा ये मैं आप लोगों के सा शेयर करना चाहरा था तो ये थी आज की वीडियो तो उमीद है कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी आप सब से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को लाइक शेयर और कुमेंट जबूर कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली तमाँ वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब को मिल सके इसी के साथ आप सबसे इजाज़ चाते हैं दौाओं में बहुत याद रखिएगा इन्शाला दुबारा मिलेंगे किसी नई वीडियो में तब तक के लिए अल्लाहाफिज